नमस्कार दोस्तों, मैं Dr Sanjay Kumar. घरेलू इलाज देखिए, 100% सटीक इलाज देखिए मेरी वीडियो।
नमस्कार दोस्तों, मैं Dr Sanjay Kumar आज आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आया हूं। अपने चैनल के माध्यम से आपको बताने जा रहा हूं आयुर्वेदिक उपचार, घरेलू उपाय जो आप घर पर ही करेंगे और आप स्वस्थ रहेंगे। आज की जो वीडियो है ये वीडियो है दिमाग के लिए। आपने हमारी दिमाग की काफ़ी वीडियो देखी होंगी। हम हर वीडियो में परहेज बताते हैं, उपचार बताते हैं और आप हर वीडियो को हमारी जो देखते हैं, कुछ लोग बहुत ज़्यादा परहेज़ करके आते हैं, अच्छा लगता है क्योंकि परहेज़ जो है इसमें सबसे पहले है और हमारी दवाई बाद में। पहले आपको परहेज़ करना है। तो आज की जो वीडियो मैं आपको जो देने जा रहा हूँ, ये वीडियो है dimag ki naso ka fulna, sujan और नसों का fadakna. जो ये नसें फुदकती हैं और इसमें सिम्टम्स क्या आते हैं, लक्षण क्या हैं इसके, वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। और कैसे ये प्रॉब्लम्स आती है आपको पता भी नहीं चलता और ये सिम्टम्स आ जाते हैं। और इसमें मैं आपको बताऊंगा परहेज, लक्षण, परहेज और लक्षण, क्या आपको इसमें खाना है, क्या आपको इसमें पीना है, क्या आपको इसमें नहीं खाना है। और इसमें जो आप दवाई लेते हैं, बहुत लोग मेरे पास आते हैं जो न्यूरोलॉ-, न्यूरोलॉजिस्ट से जो है दवाई लेकर आते हैं और बहुत समय से खा रहे होते हैं। तो इसमें मैं जो सिम्टम्स जो गड़बड़ होते हैं, आगे जो आपके प्रॉब्लम्स आती है, ये मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि इंग्लिश मेडिसिन से क्या प्रॉब्लम्स आती है। तो मैं इसमें आपको जो बताने जा रहा हूं आज, क्योंकि दिमाग की नसों में जो सिम्टम्स आते हैं, जैसे कि दिमाग की नसों में वसा का ज़्यादा प्रभाव होना, जैसे कि आप बहुत ज़्यादा वसा की चीज़ें खाते हैं, और इसमें क्या होता है, आपके सिम्टम्स जो हैं बहुत तेज़ी के साथ बढ़ते हैं, जैसे कि blockage का आना। आप हमारे नसों की blockage की जितनी भी हमारी वीडियो हैं, हमारे दो चैनल हैं, ब्रेनिक आयुर्वेदा और ये जो आप देख रहे हैं Dr Sanjay Kumar का चैनल, तो उसमें हमने जो बताया है परहेज सब में अलग-अलग है। अगर आप नसों की blockage के सिम्टम्स जिनको आते हैं सब उसमें बताए गए हैं, अगर आप वो देखते हैं तो अगर आपकी दो महीना एक महीना की प्रॉब्लम्स है, थोड़ी प्रॉब्लम्स है, आप इजीली उसी में ठीक हो जाएंगे। दिमाग की नसों की blockage की वीडियो को हमारी जितनी भी चैनल पे हमारी वीडियो उसको फॉलो कीजिए और परहेज कीजिए, उपचार जो बताया है उसको कीजिए। अब मैं इसमें वीडियो में जो आपको बताने जा रहा हूं, जैसे नसें फुदकती हैं, नसें फुदकती क्यों हैं? जैसे कि आप चिकन खा रहे हैं, मटन खा रहे हैं, वसा की चीज़ें खा रहे हैं, और जैसे इसमें देसी घी हो गया जो आपको नहीं खाना चाहिए अगर आपकी blockage बन रही है, क्योंकि ये जो सिम्टम्स आते हैं, फुदकना, नसों का फुदकना, प्रेशर बनता है, इसमें बहुत हैवी प्रेशर बनता है, हाई प्रेशर होता है बहुत। जब नसें फुदकती हैं तो इसमें आपके जो सिम्टम्स हैं वो बहुत तेज़ी के साथ आते हैं। जैसे कि नसों में, जैसे आपका नसें फुदक रही हैं तो आपका प्रेशर बन जाएगा, आपका लगेगा कि नस फटने वाली है, sujan आ जाती है नस के अंदर और नस जो है फुदकती है, नसों का फुदकना। और ये बहुत तेजी के साथ, जैसे आप खाना खाएंगे, खाना चबाएंगे तो भी आपके सर में प्रेशर आएगा, और ऐसा प्रेशर आता है इसमें कि आप उसको सह नहीं पाते, आप खाना बीच में छोड़ देंगे, सर में दर्द होगा। मैं लक्षण बताने जा रहा हूं, लक्षण यह है कि सर में दर्द होगा, आपको इसमें आंखों में भारीपन आएगा, आंखों में जलन भी हो सकती है, और सर में चक्कर का आना, याददाश्त की भी प्रॉब्लम आ जाती है। जिनको ये ज़्यादा समय तक की प्रॉब्लम हो जाती है उनको याददाश्त की भी प्रॉब्लम आ जाती है, दिल की हार्ट बीट भी बढ़, बढ़ जाती है, दिल की हार्ट बीट बढ़ जाती है, क्योंकि आप का जो जब प्रेशर बनेगा, जब नसें फुदकती हैं तो इसमें हार्ट बीट भी बढ़ जाती है। तो ये सिम्टम्स इसके अंदर आते हैं। कानों में दर्द आना, गर्दन में पीछे दर्द आना, और सर में किसी किसी के तो 24 घंटे दर्द रहता है, किसी के 3 घंटे 8 घंटे ऐसे इसमें दर्द रहता है सर के अंदर। तो ये जो sujan fadakna जो नसों में होता है, जो नसें फड़कती हैं, तो ये सिम्टम्स आते हैं आपके खान पीन के द्वारा, या आपका एक्सीडेंट हुआ हो तब नस ब्लॉक हुई हो तब ये सिम्टम्स आ जाता है, या आप बहुत ज़्यादा आपका खाना पीना ऐसा है कि आप ड्रिंक ज़्यादा ले रहे हैं, जैसे शराब आप पीते हैं और उस पर आप मांसाहारी चीज़ें खाते हैं कोई भी एनी प्रकार की, तो उसमें आपका जो प्रेशर बनता है, जब आप ड्रिंक कर रहे होते हैं, आप कोई भी अगर मांसाहारी चीज़ खा रहे हैं तो आपको पता नहीं होता आप कितना खा चुके हैं और क्या खा रहे हैं, कितनी वो तैलीय चीज़ें हैं, कितनी वो पकी हुई हैं। और बहुत लोग इसमें अंडे का प्रयोग करते हैं, बहुत ज़्यादा अंडे खाते हैं। तो इसमें जो वसा की चीज़ें आप खाते हैं तो नसों में जो होता है, जब खून चलता है आपका गाढ़ा हो जाता है और इसमें कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम आ जाती है बहुत ज़्यादा, और आपकी नसों में वसा का ज़्यादा होना, खून का जमना, खून का गाढ़ा होना, ये सब सिम्टम्स इसमें आ जाते हैं। फिर आप न्यूरोलॉजिस्ट के पास जाते हैं, किसी को अगर ये प्रॉब्लम है तो आपको बताएगा कि आपका खून गाढ़ा हो चुका है और आपके जो है नसों में प्रॉब्लम है ये वसा की। तो इसमें बहुत लोग इसमें ट्रीटमेंट कराते हैं लेकिन फ़ायदा होता नहीं है। जितने भी न्यूरोलॉजिस्ट से मेरे पास पेशेंट आए हैं, सबको ये प्रॉब्लम थी कि जी हम 3 साल से दवाई खा रहे हैं, हम 5 साल से दवाई खा रहे हैं और हमें कोई भी फ़ायदा नहीं हुआ, और हम जहाँ थे और हमारी और प्रॉब्लम बढ़ गई, याददाश्त की प्रॉब्लम आ गई और चक्कर आते हैं, घबराहट होती है, काम पे जाते हैं तो परेशानी होती है कि हम काम कर भी पाएंगे या नहीं। तो इसमें ये सिम्टम्स आते हैं। लक्षण मैंने आपको बता दिए। और जितने भी लोग हैं जो इस वीडियो को देख रहे हैं, जिनको ये प्रॉब्लम है, वो परहेज़ जो मैं अब आपको बताने जा रहा हूँ, ये परहेज़ करें। आपका इसमें परहेज़ है चावल, खटाई, अंडा, नॉनवेज, शराब, और वसा की चीज़ें, बाहर का जंक फूड, कोई भी एक्सपायरी की चीज़ें जिस पर आपका लिखा हुआ है ये इस समय पर एक्सपायर होगी, तो वो चीज़ें आपको नहीं खानी, यहाँ तक कि घर के मसाले भी। ठंडी चीज़ों का परहेज़ करें। ठंडी चीज़ें जैसे कि आपका आइसक्रीम हो गई या ठंडा पानी हो गया, बर्फ़ हो गया, बर्फ़ की चीज़ें कोई भी आप नहीं ले सकते। और सर पर ठंडा पानी ना डालें, गुनगुना पानी ही इस्तेमाल करें पीने में, गुनगुना पानी ही पीने में इस्तेमाल करें और सर पर हल्का गुनगुना पानी ही यूज़ करें। कैसे? अगर गर्मी में है तो ठंडे पानी की ठंडी तासीर निकाल दो, हल्का उसमें गर्म पानी मिला लो, जिससे कि आप स्नान कर सकें। अगर आप सर्दी में हैं तो आपको गर्म पानी पीना चाहिए, गर्म पानी से स्नान करना चाहिए। गर्म गुनगुने फल पानी में डालो पाँच मिनट के लिए और उनको निकालो, वो खाएं। सर्दियों में गर्म फल खाएं और गर्मी में बाहर रखे हुए फल खाएं। फ्रिज के अंदर कोई, कोई भी ऐसा फ्रिज के अंदर रखा हुआ फल ना खाएं, क्योंकि जैसे ही आप खाएंगे तुरंत आपको प्रॉब्लम्स होगी। तो ये जो blockage आती है, इसमें मैं आपको कुछ, आपको एक तेल भी बताना चाहूँगा, कलौंजी का तेल। कलौंजी का तेल लें और इसमें आप डालें जैतून का तेल, पचास पचास एम एल ले लें दोनों तेल, और सर पर रात, रात्रि में हल्के हाथ से मालिश करके आप सिकाई कर सकते हैं, आपको बहुत लाभ मिलेगा। और जो आप परहेज़ करेंगे उसमें भी आपको बहुत लाभ मिलने वाला है और आपके जो प्रॉब्लम्स है ये कम होगी, आपको रिलीफ मिलेगा, दर्द नहीं होगा और आपके सिम्टम्स भी कम होंगे जब आप परहेज़ करेंगे। और बहुत लोग इसमें क्या करते हैं, इंग्लिश दवाई खा रहे होते हैं, तो यहाँ पर क्योंकि आप ज़्यादा दवाई लेते हैं तो आपकी डाइजेशन की प्रॉब्लम आ जाती है, आपको एसिडिटी की प्रॉब्लम आ जाती है। तो इंग्लिश दवाई से बचना चाहिए, आपको ज़्यादा दवाई इसमें इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अगर आप ज़्यादा दवाई लेते हैं, दो महीने तक भी दवाई खाएंगे तो आपको प्रॉब्लम्स आएगी, सिम्टम्स आपके बढ़ जाएंगे। और इसमें जो सिम्टम्स बढ़ते हैं तो ये और गोलियां आपकी बढ़ जाएंगी इसमें, क्योंकि इंग्लिश मेडिसिन में क्या होता है, आपकी और सिम्टम्स आप जाके बताएंगे कि सर ये तो ये प्रॉब्लम आ गई है, अब तो और गोली आपकी बढ़ा देंगे। तो इसमें दवाइयाँ बढ़ती चली जाती हैं एलोपैथिक में, क्योंकि इंग्लिश दवाई में दिमाग के जितने भी सिम्टम्स होते हैं वो बढ़ते हैं और दवाइयाँ बढ़ती चली जाती हैं। तो यहाँ आपको मैंने जो परहेज़ बताए हैं, जितना आपको दवाई से फ़ायदा नहीं होगा जितना आप परहेज़ से कर लेंगे अपना, आपको बहुत लाभ मिलेगा। और ये व्हाट्सअप नंबर चल रहा है, यहाँ पर आप क्लिनिक पर आ सकते हैं। आयुर्वेदिक दवाई है, कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। ऑनलाइन के लिए भी इसमें बताया हुआ है व्हाट्सएप के, इसको आप सेव कर लीजिए नंबर को। इसकी डीपी में जाएंगे, हमारी पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी आपको, कैसे ऑनलाइन दवाई मंगानी है, कैसे क्लिनिक पर आना है, एड्रेस दिया हुआ है। और हमारी दवाई का कोई साइड इफेक्ट नहीं है। और इसमें जो ट्रीटमेंट चलता है कोई ज़्यादा नहीं चलता, छः से सात महीने का ट्रीटमेंट होता है। इन्हीं की ज़्यादा प्रॉब्लम है आठ से नौ महीने हो जाते हैं। और ये जीवन भर के लिए प्रॉब्लम्स ठीक हो जाती है। क्योंकि इसमें सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि चक्कर की समस्या ज़्यादा आती है। चक्कर, घबराहट और याददाश्त की भी इसमें सिम्टम्स आ जाते हैं। और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि लोगों तक पहुँचे, वो लाभ उठा सकें और परहेज पर अपना आ सकें। क्योंकि परहेज इसमें सबसे पहले है, क्योंकि परहेज करेंगे तो बहुत सिम्टम्स ठीक हो जाते हैं। और इसी के साथ वीडियो में समाप्त करता हूं। अब मैं आपसे आज्ञा चाहूँगा। नमस्कार।
नमस्कार दोस्तों, मैं Dr Sanjay Kumar. लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। और मुझे बहुत खुशी है कि मेरी वीडियो को पसंद किया गया, देश में ही नहीं विदेशों में भी। हमारे घरेलू इलाज, आयुर्वेदिक इलाज आपके लिए हंड्रेड परसेंट सटीक इलाज आपके लिए दोस्तों।